Multiple intelligence multiple intelligence का जो कॉन्सेप्ट है उसमें यह है कि इंटेलिजेंस जो है वो सिंगल एंटिटी नहीं है, बल्कि इसके मुख्तलिफ़ किस्म के कंपोनेंट्स मिल के इंटेलिजेंस को बनाते हैं, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन भी हो सकती है, जिसमें कॉमन सेंस जो है वो भी हो सकती है, जिसमें एनालिटिकल स्किल्स भी हो सकती हैं, जिसमें एवालुएटिव स्किल्स भी हो सकती हैं, और ये सारी स्किल्स मिलके इंटेलिजेंस जो है उसको डिस्क्राइब करती हैं। इंटेलिजेंस एक सिंगल एंटिटी का नाम नहीं है कि जी इंटेलिजेंस इसमें कम है या ज़्यादा है, तो इंटेलिजेंस जो एक सिंगल कॉन्सेप्ट नहीं है। इसके मुताबिक इसमें refers to the theory that describing the different ways students learn and acquire information, कि स्टूडेंट्स के अंदर क्वालिटीज़ डिफरेंट होती हैं। आप किसी की एनालिटिकल अच्छी है, किसी की कॉम्प्रिहेंशन अच्छी है, किसी की मेमोरी अच्छी है और किसी की प्रेजेंटेशन स्किल्स अच्छी हैं, और कोई जो है वो अपनी सोशल स्किल्स में बड़ा इंटेलिजेंट है। तो स्टूडेंट्स अपनी Multiple Intelligences के साथ जो है दुनिया में सक्सेसफुल होते हैं, किसी एक ख़ास एलिमेंट की वजह से नहीं होते। These multiple intelligences ranges from the use of words, numbers, pictures, music. कोई म्यूज़िक जो है वो अच्छा प्ले कर लेता है, कोई अच्छा राइटर हो सकता है वो भी जीनियस है, कोई प्लेयर अच्छा है, और कोई मल्टीपल फील्ड्स में लोग Multiple Intelligences का एक्सप्रेशन जो है वो देते हैं। और कोई एक ख़ास एकेडमिक अचीवर ज़रूरी नहीं है कि वो हो तो फिर ही हम उसको जीनियस कह सकते हैं। एक जीनियस जो है वो स्किल बेस्ड भी हो सकता है, किसी ख़ास फील्ड में अपनी स्किल्स का एक्सप्रेशन भी दे सकता है। तो इसलिए इंटेलिजेंस जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की एलिमेंट्स का एक मिक्सचर है और कंपाउंड एलिमेंट इसको हम कहते हैं इस Multiple Intelligence के कॉन्सेप्ट की रूह से। तो बच्चों को कोलैबोरेटली पढ़ाना चाहिए Multiple Intelligence से फ़ायदा उठाने के लिए। ग्रुप में जब वो काम करते हैं, मिक्स एबिलिटी ग्रुप्स होते हैं, तो उससे उनकी मल्टीपल जो एबिलिटीज़ हैं उससे लर्न करने का उनको मौका मिलता है और इस तरह से Multiple Intelligence का एक्सप्रेशन भी होता है। फिर provide plenty of group work opportunities, इसमें आप मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों से एक्सपीरियंस से लर्न करते हैं। और use person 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 to person communication, कि एक पर्सन से एक सवाल पूछा, फिर पीछे बैक बेंचर्स वालों से पूछा, फिर फ्रंट बेंचर्स से पूछा, फिर इस राइट साइड से, फिर लेफ़्ट साइड से। आपको पूरी डाइवर्स जो क्लासरूम है उसमें क्वेश्चन आंसर्स और उनकी ओपिनियन लेने से आपके पास डाइवर्स जो है ओपिनियन का कलेक्शन आता है। इससे आपको पता चलता है कि हर एक बच्चे का एटीट्यूड एप्टीट्यूड डिफरेंट है, उसकी इंटेलिजेंस का जो लेवल है वो भी डिफरेंट है। उस लिहाज से बच्चे पार्टिसिपेट भी करते हैं, उस लिहाज से बच्चे क्वेश्चन आंसर्स भी करते हैं। तो इस तरह से Multiple Intelligence का कॉन्सेप्ट जो है वो हम सेटिस्फाई करते हैं। और साथ ही उसके बाद आ, हमें यूज़ एम्पथी, एम्पथी का मतलब है कि हमें you should put yourself into others shoes, यानी कि दूसरों की तकलीफ़ को ख़ुद महसूस करने का नाम एम्पथी है। तो इसमें ये है कि अगर आपके ग्रुप में एक पर्सन जो है वो किसी फ़िज़िकल डिसेबिलिटी की वजह से अपनी इंटेलिजेंस का एक्सप्रेशन नहीं दे पा रहा, तो आपको चाहिए कि आप अपनी उसके हिस्से की जो कुछ काम है उसको गाइड जो है वो प्रॉपर करें और उसकी तकलीफ़ को भी ख़ुद महसूस करें। तो ये Multiple Intelligence का जो कॉन्सेप्ट ये है कि हमें तमाम किस्म की जो कंस्ट्रेंट्स हैं उसको दूर करके तमाम किस्म की एबिलिटीज़ जो हैं वो ग्रुप वर्क के ज़रिए जो है वो प्रमोट करनी चाहिए।